Hello, welcome to A study classes. So आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Geography के सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के ऊपर। सो, यहाँ पे मैंने आप लोगों को Geography का Objective Questions, Geography में जितने भी चैप्टर्स आप लोगों को हैं सिलेबस में, सब सारे चैप्टर्स का Objective Questions के ऊपर डिस्कशन हो चुका है पहले ही। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। सबसे पहले Objective Questions को क्लियर कर लो। किसी भी चीज़ को समझने से पहले उसका बेसिक जान लेना बहुत ज़रूरी है। तो Objective Questions आप लोगों के माइंड में अगर क्लियर रहता है तो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को भी आप लोग अच्छी तरह से अटेम्प्ट कर सकते हैं। सो, यहाँ पे हम लोग आज देखेंगे Geography के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को, और यहाँ पे साथ ही साथ मैंने नोट्स भी अवेलेबल करवा दिए हैं, तो अगर आप लोग चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और साथ में बना सकते हैं नोट्स। अगर मेरी मानिए तो नोट्स बना लो, वीडियो को पॉज करो, सबसे पहले वीडियो को समझो, क्वेश्चंस क्या है समझो, एंड then उसका नोट्स बना लो। इससे तीन फ़ायदे हैं। सबसे पहला फ़ायदा आप लोगों को लिखने की आदत बन जाएगी, दूसरा फ़ायदा आप लोगों का खुद का नोट्स बन जाएगा, तीसरा फ़ायदा आप लोगों को नोट्स के साथ साथ दिमाग में बैठ भी जाएगा कि क्वेश्चन क्या है और उसका साथ साथ में आंसर कैसे लिखना है। चलो अब बिना किसी टाइम वेस्ट के आगे बढ़ते हैं। आप लोगों की इच्छा नोट्स बनाओ या फिर स्क्रीनशॉट लो, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी, बस इस वीडियो को कंप्लीट करके देखो ताकि आप लोगों को पूरा बेनिफिट मिल सके। वीडियो बहुत मेहनत से बनाई जाती है तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना ना भूलना। चलो सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि संसाधन क्या है। तो Geography में सबसे बेसिक जो पूछा जाता है क्वेश्चन वो यही क्वेश्चन है, और काफ़ी बार पूछा गया है कि संसाधन क्या है। तो समस्त जैविक पदार्थ, जैव एवं अजैव पदार्थ जो मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति में सहायक होते हैं उसे संसाधन कहते हैं। ठीक है, कहाँ कहाँ पूर्ति होती है? जैव एवं अजैव पदार्थों, पदार्थ जो मानवीय आवश्यकता, जो चीज़ें जैव अजैव पदार्थ होते हैं जो हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है उसे कहते हैं संसाधन, जैसे मिट्टी, खनिज, वन एवं वन्यजीव। तो अगर मान लीजिए पूछ लिया जाए Objective Questions की तरह कि संसाधन का एक उदाहरण दीजिए, तो मिट्टी, खनिज, वन या वन्यजीव आप लोग लिख सकते हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। संभावी एवं संचित कोष संसाधन में अंतर स्पष्ट करें। संचित कोष, ठीक है, ये वर्ड आप लोगों को नया दिख रहा होगा, आप लोगों ने नया पढ़ा होगा, संचित कोष। ठीक है, तो चलो उत्तर की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो वैसे संसाधन जो किसी विशेष क्षेत्र में मौजूद होते हैं, ठीक है, वैसे संसाधन संसाधन जो किसी एक विशेष क्षेत्र में मौजूद होते हैं, जहाँ आमतौर पर उस संसाधन की पूर्ति नहीं होती है, ठीक है। इसका मतलब यही है, जिसे उपभोग उपयोग में लाने की संभावना रहती है उसे संभावी संसाधन कहते हैं। जबकि वैसे संसाधन जिनका भंडारण संसाधन का ही अंश जिसे उपलब्ध तकनीकी के आधार पर उपयोग में लाया जाता है उसे संचित कोष संसाधन जैसे जल का उपयोग विद्युत ऊर्जा में किया जाता है। देखो, जल का जो उपयोग है, जैसे एनटीपीसी वगैरह में आप लोगों ने बहुत बड़ा बड़ा मशीनें देखी होगी, बड़े बड़े डैम्स में, बड़े बड़े पूल में, वहाँ पे जल का प्रयोग करके, जल की प्रवाह, जल जो बहता है उसकी प्रवाह का उपयोग करके विद्युत ऊर्जा बनाया जाता है। अब ये किसके अंडर में आता है? तो ये संचित कोष संसाधन के अंडर में आता है। तो संचित कोष को और एक बार समझते हैं कि जबकि वैसा संसाधन जिनका भंडारण संसाधन का ही अंश है, भंडारण संसाधन का ही अंश है जिसे उपलब्ध तकनीकी के आधार पर उपयोग में लाया जाता है, यानी इसका उपयोग जो है वो तकनीकी की सहायता से लाया जाता है, उसे संचित कोष संसाधन कहा जाता है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। संसाधनों के संरक्षण के उपाय बतावे, यानी संसाधनों को हम लोग सुरक्षित किस प्रकार से कर सकते हैं, उसका भंडारण किस प्रकार से कर सकते हैं, उसका संक्षारण किस प्रकार से कर सकते हैं, इसका हमें उपाय बताना है। संसाधनों की सभ्यता एवं संस्कृति के विकास में अहम भूमिका होती है। क्या कहा गया है पहले? संसाधनों की सभ्यता एवं संस्कृति के विकास में अहम भूमिका होती है, अतः इनका संरक्षण आवश्यक है। यानी संसाधनों का जो संरक्षण है वो जरूरी है हम सभी के लिए। इस इनके लिए निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। तो हम कैसे संसाधन को सुरक्षित कर सकते हैं, आइए पढ़ते हैं। सबसे पहला है कि संसाधन को विवेकपूर्ण ढंग से उपयोग किया जाना चाहिए, यानी उसका बिन मतलब का या फिर ज़्यादा उपयोग नहीं करना चाहिए संसाधन का, तभी वो तभी उसे हम संरक्षित कर सकते हैं आने वा, आने वाली पीढ़ियों के लिए, है ना। दूसरा उपाय, संसाधनों के दुरुपयोग पर रोक लगाना चाहिए। मान लीजिए अगर हमारे घर के सामने कोई संसाधन का ज़्यादा उपयोग कर रहा है, हमारे सामने कोई संसाधन का ज़्यादा उपयोग कर रहा है बिन मतलब का, तो हम उसको समझा सकते हैं, उसको रोक सकते हैं कि देखो ये हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है संसाधन। पेट्रोल, मान लो पेट्रोल, पेट्रोल अगर हम आज के टाइम पे ज़्यादा खर्च करेंगे तो एक ऐसा टाइम आएगा जब पूरे विश्व में पेट्रोल का एक अंश भी नहीं बचेगा। तो अगर पेट्रोल नहीं बचेगा तो मान लो इतने पेट्रोल से चलने वाली गाड़ियाँ जो है वो किस तरह से चलेगी, तब तो वो पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएगी। तो हमें अभी ज़रूरी है कि पेट्रोल जैसे संसाधनों का हम कम दोहन करें ताकि वो आजीवन चले, हमारे लिए तो आजीवन चले और साथ ही साथ आने वाली पीढ़ियों के लिए भी वो बचे रहे। तीसरा उपाय, सीमित भंडार वाले संसाधनों का विकल्प ढूंढना चाहिए। सीमित भंडार वाले जो सीमित है, मान लो अभी आज के टाइम पे कोयला सीमित है, पेट्रोल सीमित है, तो उनके लिए विकल्प यानी दूसरे चॉइसेस ढूंढने चाहिए। जैसे सीएनजी, अभी जो बड़े शहरों में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि बस का, बस चलाने के लिए लोग अब, सरकार अब सीएनजी का उपयोग पे ज़्यादा ध्यान देती है ताकि पेट्रोल डीजल का कम उपयोग हो और वो दूसरे पीढ़ियों के लिए भी बचा रहे। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर फोर, संसाधनों के निर्माण, संसाधनों के निर्माण में तकनीकी की क्या भूमिका है? संसाधनों के निर्माण में तकनीक की क्या भूमिका है, यानी संसाधन के निर्माण में तकनीक कैसे सहायता करती है? तो उत्तर देखिए, संसाधन के निर्माण में तकनीक की भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण है। संसाधन के निर्माण में तकनीक की भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण है, किंतु पृथ्वी के भूगर्भ में स्थित कोयला, पेट्रोल और खनिज बेकार पड़े हुए हैं। ठीक है, कई कई ऐसे जगह हैं जहाँ पे पेट्रोल, कोयला, खनिज है, लेकिन हम उसको उपयोग में नहीं ला पा रहे। क्यों उपयोग में नहीं ला पा रहे हैं भाई? क्योंकि हमारे पास उसे बाहर निकालने के लिए, यानी उसे भूगर्भ से, भूमि के नीचे से बाहर निकालने के लिए हमारे पास तकनीक नहीं है, हमारे पास मशीन नहीं है। अगर मान लीजिए नीचे, भूमि के नीचे, भूमि के लगभग मान लो यहाँ पे नीचे बहुत बड़ा कोयला का खदान है, ठीक है, कोयला का खदान, लेकिन हमारे पास मशीन नहीं है, तो मानव तो अब इतना खोद नहीं सकती, ज़मीन को इतना खोद नहीं सकती। अगर हमारे पास मशीन होता तो हम ज़मीन को खोद के उस कोयले को बाहर निकाल सकते थे, लेकिन हमारे पास तकनीकी शक्ति हमारे पास अगर नहीं होती है तो वो बेकार ही होता है, वो खनिज हमारे लिए कोई काम का नहीं होता। तो यहाँ पे क्या लिखा गया है कि किंतु पृथ्वी के भूगर्भ में स्थित कोयला, पेट्रोलियम और खनिज बेकार पड़े हुए हैं, किंतु तकनीकी ज्ञान के द्वारा हम उपयोग के लायक बनाने, इसी प्रकार ये तकनीकी ज्ञान के द्वारा जल विद्युत ऊर्जा एवं हवा में पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा का विकास किया गया है। आज तकनीक हमारे पास काफ़ी आधुनिक हो चुकी है, काफ़ी तरह के मशीन्स आ चुके हैं जो हमारे खनिज को उपयोगी बना रहे हैं, जैसे कि विद्युत ऊर्जा हो गया, हवा से पवन ऊर्जा हो गया, मतलब पवन ऊर्जा का उपयोग करके भी काफ़ी जगह पे विद्युत बनाया जाता है, जल ऊर्जा का उपयोग करके काफ़ी जगह पे विद्युत बनाया जाता है। सौर ऊर्जा का आज प्रयोग होता है काफ़ी सारे मील्स वगैरह में, है ना, मील्स वगैरह में काफ़ी सारे सौर ऊर्जा का भी प्रयोग होता है। तो आज जो हमारे पास तकनीक है, उस तकनीक ने हमें, हम सभी को खनिजों को एक अलग ढंग से उपयोग में, उपयोग कैसे करें हम, उसे सिखाया है आज की तकनीक ने, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर फाइव, सतत विकास की अवधारणा क्या है? सतत पोषणीय विकास भी कहते हैं इस वर्ड को, सतत विकास यानी सतत पोषणीय विकास भी कहते हैं। यानी यहाँ पे नॉर्मली पूछा गया है कि सतत पोषणीय विकास क्या है, सतत विकास की अवधारणा क्या है। ये क्वेश्चंस काफ़ी बार पूछे गए हैं, ले लो एकदम स्क्रीनशॉट, नोट बना लो, या फिर मैं समझा रही हूँ तो अपने तरीके से भी नोट्स बना सकते हो। मेरे एक एक वर्ड को समझो, सुनो, बस आप लोगों का काम बन जाएगा। तो सतत विकास की अवधारणा वो रणनीति है जिसके अंतर्गत प्राकृतिक संसाधनों एवं पर्यावरण को क्षति पहुंचाए बिना, यानी सतत पोषणीय विकास वो विकास है जिसके अंतर्गत प्राकृतिक संसाधन एवं पर्यावरण को क्षति पहुंचाए बिना वर्तमान और भावी दोनों पीढ़ियों का कल्याण को अधिकतम बनाया जा सकता है, अर्थात अर्थव्यवस्था का विकास सुचारू रूप से चलता रहे। मान लो पूछ लिया कि सतत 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 पोषणीय विकास क्या है, तो आप लोग सीधे तौर पर लिख सकते हैं कि सतत पोषणीय विकास एक ऐसा एक ऐसा विकास है जिसके अंतर्गत प्राकृतिक संसाधनों को बिना नुकसान पहुंचाए जब हम अपना विकास करते हैं तब वो सतत पोषणीय विकास कहलाता है। ठीक है, चलो अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। स्वामित्व के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होते हैं? स्वामित्व के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होते हैं? तो यहाँ पे कहा गया है कि चार प्रकार के होते हैं। स्वामित्व के आधार पर संसाधन चार प्रकार के होते हैं। पहला व्यक्तिगत संसाधन, इसके तहत यहाँ पे सॉरी तहत लिखा गया है लेकिन तहत होगा, इसके तहत, ठीक है, इसके तहत मकान, जमी तथा तालाब आदि आते हैं। ठीक है, व्यक्तिगत संसाधन, मान लो हम कहेंगे ये घर मेरा है, ये तालाब मेरा है, ये ज़मीन मेरी है, तो ये व्यक्तिगत मतलब व्यक्ति, मतलब एक व्यक्ति का संसाधन है, एक व्यक्ति की प्रॉपर्टी है, तो व्यक्तिगत संसाधन हो गया। दूसरा सामुदायिक, सामुदायिक संसाधन, इसके तहत सामुदायिक भवन, पार्क, पिकनिक हॉल, खेल का मैदान आदि आते हैं। ठीक है, तो सामुदायिक संसाधन में क्या क्या आ गया? मान लो कि सड़कें आ गई, जो गवर्नमेंट्स बिल्डिंग होती है, भवन होती है, पार्क होती है, पिकनिक होती है, ये सब सामुदायिक हो गई, यानी सारे लोग, मतलब सारे सिटीजन, देश के हर एक नागरिक उसका यूज़ कर सकते हैं।
राष्ट्रीय संसाधन, अब देखो इसके अंतर्गत राष्ट्रीय संसाधन भी आते हैं जो देश का है, पूरे देश का है। इसके अंतर्गत नदी, वन, वन्य जीव तथा खनिज आते हैं। नदी, फिर महासागर हो गया, ठीक है, तो फिर जंगल आ गए, खनिज आ गया, वन आ गया, वन्य जीव आ गया, ये राष्ट्रीय संसाधन के अंतर्गत आते हैं। अब अंतर्राष्ट्रीय संसाधन जो पूरे वर्ल्ड का संसाधन है, जो पूरा वर्ल्ड यूज़ कर सकता है, इसके अंतर्गत सिर्फ महासागर आते हैं। जो महासागर हैं, प्रशांत महासागर हैं, ये सारे महासागर पूरे वर्ल्ड के लिए संसाधन का काम करता है, ठीक है। चलो question number seven, question number seven, जलोढ़ मृदा के विस्तार, जलोढ़ मृदा के विस्तार वाले राज्यों के नाम लिखे तथा इन मृदा में कौन-कौन सी फसलें उगाई जा सकती है। जलोढ़ मृदा, ठीक है, जलोढ़ मृदा कहाँ कहाँ पाई जाती है और इसमें कौन कौन सी मृदा फसलें उगाई जा सकती है, कौन कौन सी फसलें उगाई जा सकती है, ये पूछा गया। तो जलोढ़ मिट्टी पूरे उत्तर भारत में फैली हुई है, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, यानी जो उत्तरी भारत है, यानी ऊपर वाला जो हिस्सा है, ऊपर वाला हिस्सा ये दक्षिणी भाग है इंडिया का और ये उत्तरी भाग है। ऊपर वाला हिस्सा यानी कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तरांचल, सॉरी उत्तराखंड वाला जो हिस्सा है उसे हम लोग सामान्यतः उत्तर भारत कहते हैं। तो उत्तर, पूरे उत्तर भारत में जलोढ़ मृदा फैली हुई है। इसके गुजरात और राजस्थान भी आता है, तो गुजरात राजस्थान के कुछ क्षेत्रों में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। इस मिट्टी में प्रायः धान, मक्का, गेहूं, दलहन आदि की खेती होती है। यानी आमतौर पर जलोढ़ मृदा में धान, मक्का, गेहूं, गन्ना, दलहन, दलहन किसे कहते हैं? जो दाल वाला फसल होती है ना, उसको दलहन कहा जाता है। तो धान, मक्का, गेहूं, गन्ना, दलहन आदि की खेती की जाती है जलोढ़ मृदा में, ठीक है। जलोढ़ मृदा काफ़ी उपजाऊ होती है, काली मिट्टी जलोढ़ में आप लोगों ने पढ़ा होगा, छः प्रकार की मिट्टी पाई जाती है पूरे इंडिया में। तो काफ़ी बार ये भी पूछ लिया जाता है कि मृदा कितने प्रकार की पाई जाती है, उनकी थोड़ी बहुत व्याख्या करनी पड़ती है और उसमें क्या कौन-कौन सी खेती होती है ये भी कभी-कभार पूछ लिया जाता है। तो ऐसे क्वेश्चंस के ऊपर आप लोग ज़्यादा ध्यान देना, ठीक है। तो इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस है उससे, उससे आप लोगों को ध्यान देना है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, question number eight. Question number eight में क्या पूछा गया है कि सर्वोच्च कृषि से, सर्वोच्च कृषि से आप क्या समझते हैं? तो सर्वोच्च कृषि से अभिप्राय सर्वोच्च कृषि द्वारा की जाने वाली कृषि से है।
तो सर्वोच्च कृषि से अभिप्राय सर्वोच्च कृषि द्वारा की जाने वाली कृषि से है। इस प्रकार की कृषि प्राय पहाड़ी क्षेत्रों में की जाती है, जहाँ अधिक वर्षा के कारण उपजाऊ मिट्टी पानी में दह जाते हैं, ठीक है। अतः उपजाऊ मिट्टी को पानी में बहने से रोकने के लिए सर्वोच्च कृषि की जाती है। यानी ये जो कृषि है वो अधिकतर पहाड़ी क्षेत्रों में की जाती है। अब मान लो पहाड़ी क्षेत्रों में तो वर्षा भी बहुत अधिक होती है ना, जैसे कि पूछा जाता है कि इंडिया में सबसे अधिक वर्षा होने वाला स्थान कौन सा है, तो मानसिन राम जो मेघालय में है, है ना। मानसिन राम में मौसिन राम भी कहा जाता है। काफ़ी लोग मौसिन राम यानी काफ़ी इलाकों में, भारत के काफ़ी इलाकों में उसे मौसिन राम कहते हैं, काफ़ी इलाकों में उसे मानसिन राम कहते हैं। तो जो कि मेघालय में स्थित है, उस पहाड़ी इलाकों में काफ़ी वर्षा होती है, सबसे अधिक वर्षा वहीं होती है। तो काफ़ी वर्षा के कारण कभी कभार ये जो पहाड़ियों का इलाका होता है वो काफ़ी बार ढह जाता है, ठीक है, ढह जाता है। तो यहाँ पे अब तो पूरा इलाका ही पहाड़ी वाला इलाका है, तो वहीं पे उन लोगों को खेती करनी होती है। तो ये सर्वोच्च कृषि का क्या काम होता है, क्या उद्देश्य होता है कि उपजाऊ मिट्टी को पानी में बहने से रोकने के लिए सर्वोच्च कृषि की जाती है। इसका मेन उद्देश्य यही होता है, ठीक है। समझ में आ चुका होगा आप लोगों को, कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी। चलो अब आगे बढ़ते हैं। I hope समझ में आ चुका होगा, नहीं समझ में आता तो भी कमेंट करना। और मैं आप लोगों से बस ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि Objective Questions वाला वीडियो देख लो, वहाँ पे मैंने Objective Questions को बहुत ही बेहतरीन तरीके से, बिल्कुल बेसिक, बिल्कुल अच्छे नॉलेजफुल तरीके से समझाया है। काफ़ी सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के ऊपर भी डिस्कशन किया गया है, कैसा क्वेश्चन पैटर्न बनेगा, क्या क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, वो चीज़ें भी बताई हुई है और डिस्कशन हमने किया था, तो वीडियो देखना बिल्कुल ना भूलना। चलो, और जिसने देख लिया है वो भी कमेंट कर सकते हैं कि दीदी हमने देख लिया है और हमें समझ में आ चुका है। तो अब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, पवन अपरदन वाले क्षेत्र में कृषि की कौन-कौन सी पद्धति उपयोग मानी जाती है? पवन अपरदन, देखिए यहाँ पे पवन अपरदन वाले क्षेत्र, ठीक है, पवन अपरदन, अपरदन मतलब क्षय होना, तो पवन अपरदन वाले क्षेत्र में वाटिका कृषि उपयोग मानी जाती है। इसमें फसलों के बीच घास की पत्तियां विकसित की जाती है, जिसके कारण पवन के वेग द्वारा भी उपजाऊ मिट्टी नहीं उड़ पाती। तो इस कृषि के अंतर्गत क्या-क्या उपजाई जाती है? घास की पत्तियां विकसित की जाती है और फसलों के बीज विकसित किए जाते हैं। फसल जिनके द्वारा मान लो अब धान लगाना है तो धान के लिए भी बीज आता है कि नहीं, धान के लिए बीज आता है, तो फस तो वो बीज भी कहीं पे सबसे पहले रोपा जाता है, उनका पैदा, उनको पैदा किया जाता है, वो विकसित किया जाता है। तो फसलों के बीज और घास की पत्तियां विकसित की जाती है अब पवन अपरदन वाले क्षेत्रों में, ताकि वेग द्वारा जो पवन का वेग है उससे उपजाऊ मिट्टी को नहीं उड़ा पाती, ठीक है।
चलो क्वेश्चन नंबर दस को समझते हैं पहले। क्वेश्चन नंबर दस, भारत के किन भागों में नदी डेल्टा का विकास हुआ है? नदी डेल्टा का विकास कहाँ हुआ है भारत के? यहाँ की मृदा क्या, यहाँ की मृदा की क्या विशेषता है? यानी भारत के किन भागों में नदी डेल्टा का विकास हुआ है और वहाँ की मिट्टी की क्या-क्या गुणवत्ता है, ये पूछा गया है। तो भारत के पूर्वी तट, पूर्वी तट के अनेक क्षेत्रों में डेल्टा का विकास हुआ है, ठीक है। ये चीज़ आप लोग याद रखना कि पूर्वी तट के इलाकों में भारत के नदी डेल्टाओं का विकास हुआ है, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को एकदम नोट करके याद रखनी चाहिए, पूछा जाता है। इसके अलावे पश्चिम बंगाल में गंगा के डेल्टा का विकास हुआ है, ये तो काफ़ी लोगों को पता ही होगा। पश्चिम का जो गंगा डेल्टा वाला इलाका है, जो हुगली वाला इलाका है, उसमें जो है नदी डेल्टा का विकास अच्छा खासा हुआ है। कृष्णा, कावेरी, महानदी और गोदावरी नदी द्वारा भी डेल्टा का निर्माण हुआ है, ठीक है। अब पूछा जाता है कि मृदा की गुणवत्ता क्या है उस, उन जगहों की, तो इस मृदा की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इसमें जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, ठीक है। जलोढ़ मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी काफ़ी उपजाऊ होती है, मैंने अभी कहा, तो जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है जो धान, गेहूं, जूट और कपास के लिए काफ़ी उपयोगी है, ठीक है। तो अगर पूछ लिया जाए कि जलोढ़ मृदा किसके लिए उपयोगी है, तो धान, गेहूं, जूट, पहले ही बात कर चुके थे, धान, गेहूं और जूट कपास के लिए भी बहुत ज़्यादा उपयोगी है। चलो ये जो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर, एक मिनट मैं देख लेती हूँ, तो ये जो आप लोगों का क्वेश्चन नंबर 11 है ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। चावल की फसल के लिए उपयुक्त भौगोलिक दशाओं का उल्लेख करें, उल्लेख करें और चावल के फसल के लिए उपयुक्त भौगोलिक दशाएं निम्नलिखित प्रकार से होती है। मतलब यहाँ पे काफ़ी बार ये पूछ लिया जाता है कि चावल की फसल के लिए उपयुक्त भौगोलिक दशा को उल्लेख करें, यानी कौन से प्रदेशों में चावल सबसे ज़्यादा उगाई जाती है और चावल के उगाने से कौन-कौन सी हमें चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, ये पूछा गया है। तो सबसे पहला है कि तापमान 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं होनी चाहिए, 25 डिग्री सेल्सियस से तापमान अधिक नहीं होनी चाहिए। दूसरा है कि 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा नहीं होनी चाहिए। तीसरा है सस्ते कुशल श्रमिक उपलब्ध हो, तो ये तो इंडिया में है ही, भारत देश में है ही, सस्ते कुशल श्रमिक हमारे पास उपलब्ध होती है। पहला था तापमान 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं होना चाहिए, 100 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा नहीं होनी चाहिए। चौथा, विस्तृत बाजार उपलब्ध हो चावल को बेचने के लिए। पांचवा, यातायात के संसाधन विकसित हो, क्योंकि खेत से हमें इसे बाजार या फिर भंडार तक भी पहुंचाना होता है चावल को, है ना। तो इसके लिए यातायात संसाधनों का विकास होना जरूरी है, नहीं तो वो खेत में ही परे परे सड़ जाएगा। छठवां है कि कृषि के आधुनिक यंत्र, खाद, बीज, कीटनाशक का उपयोग प्रयोग किया जाना चाहिए। तो अगर ये चीज़ें हैं किसी जगह में उपलब्ध तो चावल की खेती अच्छे ढंग से हो सकती है। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो। चावल की फसल के लिए उपयुक्त भौगोलिक दशाओं का उल्लेख करें तो ये छः दशाएं होना बहुत ज़रूरी है। चलो क्वेश्चन नंबर बारह, सर्वोच्च रेखा से आप क्या समझते हैं? सर्वोच्च रेखा से आप क्या समझते हैं? तो सर्वोच्च रेखा मापने के एक मा, मानक विधि है। तो सर्वोच्च रेखा मापन मापन की एक मानक विधि है। वस्तु किसी धरातल पर समुद्र तल से समान ऊंचाई वाले स्थानों को मिलने वाली काल्पनिक रेखा को सर्वोच्च रेखा कहते हैं। ठीक है, तो ये पहाड़ी इलाके के धरातल, मतलब कि समुद्र तल का जो धरातल है उससे मापने वाली काल्पनिक रेखा को सर्वोच्च रेखा कहा जाता है। ती, तेरह नंबर वाला क्वेश्चन है कि खनिज क्या है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछ लिया जाता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि खनिज क्या है। तो आप लोग सीधे तौर पर आंसर दे सकते हैं कि वे पदार्थ जो पृथ्वी के तल से प्राप्त किए जाते हैं उसे खनिज कहते हैं। ठीक है, वे पदार्थ जो पृथ्वी के तल से, यानी पृथ्वी के भूगर्भ, पृथ्वी के नीचे से प्राप्त किए जाते हैं उसे खनिज कहते हैं। खनिज दो प्रकार के होते हैं। ठीक है, खनिज कितने प्रकार के होते हैं? खनिज दो प्रकार के होते हैं। पहला तो धात्विक खनिज, दूसरा है अधात्विक खनिज। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, वनों के पर्यावरण पर्यावरणीय महत्व बताइए। यानी वनों का क्या महत्व है, नेचर के लिए वन कैसे महत्व, कैसे इम्पोर्टेंस रखते हैं, है ना। तो उत्तर में आप लोग क्या लिख सकते हैं कि वन एक अमूल्य उपहार है जिसके आंचल में मनुष्य सदियों से पलता आ रहा है। ठीक है, तो वन जो है वो हम इंसानों के लिए एक उपहार है। वन को भी हम संसाधन के तौर पे मानते हैं, एक मानवकृत संसाधन के तौर पर भी हम वन को मानते हैं। तो वन जो है वो हमारे लिए काफ़ी यूज़फुल रहता है, हमें वन से काफ़ी चीज़ों की प्राप्ति होती है, जैसे काफ़ी सारी औषधियाँ, मसाले, है ना। तो ये हमारे लिए उपयोग है, यानी बहुत इम्पोर्टेंट रखता है। तो यही चीज़ कहा गया है कि वन एक अमूल्य उपहार है जिसके आंचल में मनुष्य सदियों से पलता आ रहा है। जैसे कि आप लोग जानते हैं आदि मानव जो थे वो तो पहले जो आदि मानव का समूह था वो तो पूरा का पूरा वन पर ही आधारित था। वो अपना खाना, अपना रोजगार वहीं से जुटाते थे, पूरे वन पर ही आश्रित थे। तो मनुष्य सदियों से पलता आ रहा है। इसका महत्व निम्नलिखित है। तो वन का महत्व हमारे लिए बहुत है, ठीक है। सबसे पहला वन CO2 और O2 का संतुलित बनाए रखता है, हमें ऑक्सीजन प्राप्त करता है। वन में इतने सारे पेड़ पौधे हैं, वो जो दूषित हमारे लिए गैस है वो खुद अवशोषित कर लेता है और हमें एक स्वच्छ ऑक्सीजन गैस प्रदान करता है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि वन मिट्टी को, मिट्टी अपरदन को रोकती है, यानी मिट्टी का जो क्षय होता है वो क्षय को रोकती है। कैसे रोकती है? वो अपने जड़ों से मिट्टी को पकड़ के रखती है और मिट्टी के अपरदन को रोकती है। यहाँ पे और एक है कि वन के पेड़ों की जड़ों से पानी रिसकर भूमि के नीचे आ जाता है, जिससे भूमिगत जल की आपूर्ति होती है, ठीक है। तीसरा है वन जीवों का आश्रय स्थल है। तो जितने भी वन्य जीव हैं, वन्य जीव, ठीक है, वो तो अभी वन में ही रहते हैं, तो वो उनका आश्रय स्थल है। तो इस प्रकार से वन हमारे लिए लाभकारी है, ठीक है, इस प्रकार से वन हमारे लिए लाभकारी है। तो ये सारे चीज़ें आप लोग पॉइंट्स लिख सकते हैं। ओके, चलो question number fifteen. Question number fifteen देखो, हमने बात किया था पहले भी इस क्वेश्चन के ऊपर। जो रेगुलर्स व्यूअर्स हैं हमारे, जो रेगुलर फॉलो करते हैं इस चैनल को, जो हर एक वीडियो को देखते हैं, समझते हैं और अपना प्रॉब्लम्स बताते हैं, उनको पता होगा कि बहुउद्देश्य परियोजना से आप क्या समझते हैं। बहुउद्देश्य परियोजना के बारे में आप लोगों को पता होगा क्योंकि कुछ दिन पहले हमने डिस्कस किया था इसके बारे में। तो बहुउद्देश्य परियोजना का कभी कभार लाभ पूछ लिया जाता है, कभी कभार हाँ, हानि पूछ लिया जाता है, कभी कभार दोनों को पूछ लिया जाता है, या फिर पूछ लिया जाता है आमतौर पर कि बहुउद्देश्य परियोजना क्या है, ठीक है। तो आप लोगों को तीनों की जानकारी होनी चाहिए। तो यहाँ पे पूछा गया है कि बहुउद्देश्य परियोजना से आप क्या समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लिख सकते हैं कि वैसी नदी घाटी परियोजना जिसका निर्माण अनेक उद्देश्य जैसे सिंचाई, पर्यटन, जल जल विद्युत उत्पादन, बाढ़ नियंत्रण, मत्स्य पालन एवं नौकायन के उद्देश्य से किया जाता है, उसे बहुउद्देश्य परियोजना कहते हैं। जैसे कि भारत में कई नदी घाटी परियोजना निम्नलिखित हैं। चलो यहाँ पे दो क्वेश्चंस तो कवर हो गए कि बहुउद्देश्य परियोजना क्या है और उसके लाभ, क्या-क्या लाभ है, सिंचाई, पर्यटन, जल विद्युत उत्पादन, बाढ़ नियंत्रण, मत्स्य पालन एवं नौकायन, ये सारे उद्देश्य हैं, लाभ हैं, लिख सकते हो पॉइंट बना के। और बहुउद्देश्य परियोजना क्या है, देखो वर्ड में ही जो है वो मीनिंग छुपा हुआ, बहु उद्देश्य यानी बहुत बहुत प्रकार के उद्देश्य, बहुत प्रकार के उद्देश्य को उद्देश्य के लिए जो परियोजना बनाई जाती है उसे बहुउद्देश्य परियोजना कहते हैं। तो कौन कौन सा उद्देश्य? सिंचाई के लिए जल की प्राप्ति, पर्यटन के लिए जगह, जल विद्युत के लिए पानी की उपलब्धता, उत्पादन बाढ़ नियंत्रण के लिए डैम का निर्माण, मत्स्य पालन के लिए जल की उपलब्धता। तो ये सारी चीज़ों के लिए बहुउद्देश्य परियोजना बनाया जाता है। अब पूछ, अब कहा गया है कि परियोजना कहते हैं भारत में कई नदी घाटी परियोजना, जैसे कि भाखड़ा नांगल नदी घाटी परियोजना, कोसी नदी घाटी परियोजना, दामोदर नदी घाटी परियोजना, फिर झारखंड में है फरक्का नदी परियोजना जिसे एनटीपीसी कहा जाता है। वहाँ पे क्या क्या होता है? वहाँ पे मछली पाली जाती है, जो मैं फरक्का नदी घाटी परियोजना जो झारखंड में उसकी बात कर रही हूँ मैं। वहाँ पे क्या क्या होता है? मत्स्य पालन होता है, सिंचाई के लिए पानी की उपलब्धता की जाती है और बड़े पैमाने पर विद्युत बनाया जाता है, ठीक है। और जो और भी यहाँ पे परियोजना है कि रिहंद परियोजना और नागार्जुन सागर परियोजना, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग काफ़ी सारे आज तो लगभग पंद्रह क्वेश्चंस हमने कवर कर लिए हैं भूगोल का। तो आगे भी ऐसे वीडियोस आते रहेंगे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के ऊपर, तो आप लोग वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें एंड ऐसे ही दूसरे वीडियोस लाऊंगी जहाँ पे हम इम्पॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के साथ साथ उनके नोट्स यानी उसको बेसिक तौर पे हम लोग समझेंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, कहीं भी प्रॉब्लम होता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। मिलेंगे हम जल्द ही किसी अन्य वीडियो में।